तो क्या हाल है आपके आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इंस्ताग्राम में जो आपके बास नोट का ऑप्शन आता है अगर वो ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिल आ है तो उसको कैसे ला सकते हैं अब दोको यार बहुत ही देखने के बाद रिसर्च करने के बाद मु सब्सक्राइब करने के बाद में आपको प्रोफाइल पिक्चर मिलेगी इस पर आप टैप करोगे तो जहां पर यहां पर यहां से एक नोट आप ड्रॉप कर सकते हो जो कि काफे एक यूसफुल फीचर है लेकिन बहुत सारे दोस्तों को आप लोगों में से कई लोग को यह मिलना है तो विसको लाने का क्या मैधड है मैधड बहुत असान है सबसे पहला जो मैधड आपको एपलाई करना है उसके लिए आपको अपने इस्ताग्राम के होमपेज पर आना है यहां पर राइट हैं कौर्णर पर बॉटम में आपको प्रोफाइल पिक्चर मिलेगी इस और यहां पर देखो शो एक्टिविटी स्टेटस का जो ऑप्शन है इसको यहां से मेक्शूर कर लो कि यह एनेबल है अब यह परस्नली मेरे साथ प्रॉब्लम थी मेरा भी एनेबल नहीं था तो जब मैंने यहां से इसको एनेबल किया तो मेरा यह ऑप्शन जो है नोट का आने पे तुम एक अप्शन मिलता है Sharing to other apps इस पर tap कर लो और यहां पर facebook option से टौप मिलेगा Facebook पर टाप करने के बाद जो भी तूमारा Facebook का account है उसको यहां से connect कर लो connect करने के बाद जब आपका पूरी तरह से connect हो जाए उसके बाद अपना Instagram application उपन करो उसको uninstall कर लो uninstall करने के बाद दुबारा play store से install करो तुम्हारा ये option आ जाना चाहिए अगर in case अभी भी नहीं आता है तो भाई तुम्हारे पास एक ही रास्ता है और वीडियो अच्छे लग रही हो तो या like subscribe कर देना last method से पहले ताकि तुम्हारा भाई इस तरह की useful tips लेके आता रह है और तुम्हें अगर किसी particular topic पर वीडियो चाहिए तो मुझे comment section में जरूर बताना ठीक है तो अब इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा दुबारा से back जाना है settings में ही जाना है और settings में नीचे आने पर तुम्हें एक option मिलता है help का यहां पर tap करो help में आने के बाद report a problem का option मिलेगा report a problem पर tap करो और उसके बाद shake phone to report a problem का option जो मिलेगा इस हो यहां से disable कर दो disable करने के बाद report a problem का option जो है blue tap में यह तुम्हार open हो जाएगा इस पर tap करो उसके बाद include and continue पर टैप करो और उसके बाद यहां पर तुम्हें briefly एक note लिखना है कि hello team my instagram note option is not available तो मैं तुम्हें dummy message जो है description में दे दूँगा तुम्हें से copy paste भी कर सकते हो या अपनी language में कर दो send करने के बाद क्या होगा कि Instagram इस पर देखेगा अगर possibilities होगे तो तुम्हारा यह option enable कर देगा अब इसके अलावाद दोस्तों कोई भी rocket science नहीं है यही चीज़े हैं जो तुम apply कर सकते हो ठीक है तो that's all guys आज के लिए इतना ही और हम मिलेंगे next video में till then take care bye बाइ